नमस्कार बच्चों, हम लोग बीए पार्ट थर्ड का सेकंड पेपर सामाजिक मानवशास्त्र पढ़ रहे हैं और हम लोग चर्चा कर रहे थे धर्म एवं जादू के टॉपिक के बारे में। मैंने आपको मेरे पिछले वीडियो में धर्म के बारे में बताया था और हमने चर्चा करी थी धर्म की विशेषताएँ या लक्षण के बारे में। आज हम हमारे इसी धर्म के टॉपिक को आगे बढ़ाएँगे और आज हम चर्चा करेंगे धर्म के आवश्यक तत्व के बारे में, एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ रिलीजन। धर्म के आवश्यक तत्व, धर्म का निर्माण करने वाले कौन-कौन से तत्व हैं, इस बारे में विद्वानों में मतभेद है। हम यहाँ धर्म के प्रमुख तत्वों का उल्लेख करेंगे। सबसे पहला है अनुष्ठान, रिचुअल्स। सभी धर्मों में अलौकिक शक्ति से संबंधित विश्वासों को प्रकट करने के लिए अनुष्ठान एवं कर्मकांड पाए जाते हैं। अनुष्ठानों को स्पष्ट करते हुए ब्रूम तथा सेल्जनिक लिखते हैं कि धार्मिक अनुष्ठानों का तात्पर्य ऐसी स्वीकृत क्रियाओं से है जो स्वयं पवित्र होती हैं। विभिन्न धार्मिक उत्सवों एवं अवसरों पर किए जाने वाले यज्ञ, हवन एवं पूजन धार्मिक अनुष्ठानों के ही उदाहरण हैं। ये अनुष्ठान समूह में एकता बनाए रखने एवं परंपराओं को स्थायित्व प्रदान करने का कार्य करते हैं। अनुष्ठान द्वारा किसी भी सामाजिक रीति को रीति को पवित्र बनाया जा सकता है और जो कुछ भी पवित्र होता है उसे अनुष्ठान का रूप दिया जा सकता है। दूसरा पॉइंट है अनुभूतियाँ, फीलिंग्स। अनुष्ठानों का एक प्रयोजन यह भी है कि वे उचित भावनाओं को जागृत करते हैं। धार्मिक भावनाओं से धर्म के साधनों एवं प्रविधियों को समर्थन प्राप्त होता है। तीसरा पॉइंट है विश्वास, बिलीफ्स। विश्वास ही धर्म का आधार है। सभी धर्मों में अलौकिक शक्ति में विश्वास व्यक्त किया जाता है। लोगों का यह विश्वास होता है कि अलौकिक शक्ति ही हमें सुख व दुख, सफलता एवं विफलता प्रदान करती है। चौथा पॉइंट है संगठन, ऑर्गेनाइजेशन। धार्मिक क्रियाओं को संपन्न कराने तथा अनुयायियों से धर्म का पालन कराने के लिए प्रत्येक धर्म में एक संगठन पाया जाता है। यह संगठन धार्मिक विश्वास एवं परंपराओं को बनाए रखने, धार्मिक अनुष्ठानों एवं सिद्धांतों में विशेषज्ञों को भर्ती करने, उन्हें शिक्षा व प्रशिक्षण प्रदान करने और समाज के अन्य समूह के साथ धार्मिक समूह के संबंध को स्पष्ट करने का कार्य करता है।
और विशेष अवसरों पर अनुयायियों को एकत्रित भी करता है। पांचवा पॉइंट है प्रतीक और पौराणिक गाथाएँ, सिंबल्स एंड मिथ्स। धार्मिक भावनाओं एवं अनुष्ठानों को सरल रूप में व्यक्त करने के लिए धार्मिक प्रतीक भी होते हैं। उदाहरण के लिए मूर्ति, मंदिर, मस्जिद, झंडे, विशेष प्रकार की पोशाक आदि धार्मिक प्रतीक हैं। इसी प्रकार से प्रत्येक धर्म में कुछ कहानियाँ एवं कथाएँ भी होती हैं, जिनमें ईश्वरीय चमत्कारों एवं धार्मिक पुरुषों का गुणगान किया जाता है तथा धर्म में व्यक्ति की आस्था और विश्वास को दृढ़ किया जाता है। छठा पॉइंट है निषेध, यानी कि टैबूज। प्रत्येक धर्म में व्यक्ति को आचरण के कुछ नियम भी बताए जाते हैं और साथ ही कुछ व्यवहारों को न करने के निर्देश भी दिए जाते हैं। उदाहरण के लिए व्यक्ति को झूठ नहीं बोलना चाहिए, चोरी नहीं करनी चाहिए, हिंसा नहीं करनी चाहिए, अनैतिक यौन संबंध कायम नहीं करने चाहिए, छल कपट नहीं करना चाहिए आदि। निषेधों का उद्देश्य धार्मिक पवित्रता बनाए रखना है। और सातवां पॉइंट है धार्मिक संस्तरण, रिलीजियस हायरार्की। प्रत्येक धर्म में एक संस्तरण व्यवस्था पाई जाती है, जिसमें धार्मिक विशेषज्ञों, पंडे, पुजारियों, पादरियों एवं मौलवियों का स्थान सामान्य अनुयायियों की अपेक्षा ऊँचा होता है और उन्हें कुछ विशेष सुविधाएँ एवं अधिकार प्राप्त होते हैं। तो बच्चों, आज हमने चर्चा करी धर्म धर्म के आवश्यक तत्वों के बारे में। आज की क्लास में बस इतना ही। धन्यवाद।